रिवाइज रिजल्ट होने की बातें जरूर हो, कहीं ना कहीं उसी अभ्यर्थी से टी आर ई टू के अगर हैं या टी आर ई थ्री के, टी आर ई वन के रहे हैं तो उसी अभ्यर्थी से वो पोस्ट भरा जाना चाहिए था। यहाँ कंप्लीट नुकसान अभ्यर्थी को ही हुआ है। यहाँ पर है मैथ है।
एक समय था जब अभ्यर्थी और आप लोग भी इंतजार करते थे कि बीपीएससी आयोग से कुछ ट्वीट आएगा, कुछ इन्फॉर्मेशन आएगा, जिसको लेकर सारे लोग सही रखते हैं कि हाँ अब ये होने वाला है। लेकिन अभी आपको नहीं लगता कि बहुत स्लो प्रोसेस है, कहीं से कुछ समझ में नहीं आता है अभ्यर्थियों को?
जब आप कंपटीशन ले करके बच्चों की बहाली कर रहे हैं तो अटेम्प्ट वाली बात तो होनी ही नहीं चाहिए।
योग्य है तो होगा, नहीं होगा।
को लेकर के भी कोर्ट में मामला चल रहा है मल्टीपल कैंडिडेट को लेकर के, और टी आर ई टू का तो मामला पूरी तरीके से फंसा हुआ है।
जी। हम्म।
फंसा हुआ है इस मामले में कि लगभग 25 से ज़्यादा केस हाई कोर्ट में इसको लेकर के चल रहा है।
हम्म।
तो अगर वहाँ पर देखा जाए तो ए एन एम का जो अभी मामला सामने आया है, जो सरकार के विरोध में जिस तरीके से कोर्ट ने डिसीजन दिया है, तो उसी को लेकर के अब बिहार सरकार का ये बीपीएससी का मामला फंसता हुआ नजर आ रहा है, खास करके लैंग्वेज को लेकर के जो बीच में बदलाव किया गया है तो उस चीज़ को लेकर के।
हम्म। बिल्कुल।
तो अब तो लेकिन इसके बारे में संपूर्ण टिप्पणी करना उचित नहीं होगा। अब वे
लेकिन बच्चे इंतजार कर रहे हैं सर, मतलब कि वो लोग हमेशा कमेंट भी करते रहते हैं ना कि लोग बस बोल रहे हैं, एक्शन कब होगा, हम लोग क्या करें।
नहीं, नहीं, एक्शन बच्चे के एंड से थोड़ी ही होना है, वो तो कोर्ट की तरफ से होना है। और मामला लगातार कोर्ट में अभी देखेंगे हियरिंग लगातार चल रही है, तो इस लेकर के अ, हमको लगता है कि कहीं ना कहीं इसमें हलचल जरूर होगा।
बढ़ा दिया जा हम्म।
और जहाँ तक कैंसिल करने का जहाँ तक सवाल है, मेरे ख्याल से वहाँ तक तो मामला नहीं पहुँचेगा, लेकिन रिवाइज रिजल्ट होने की बातें जरूर होगी।
पिछली बार भी आपने कहा था रिवाइज।
हाँ, रिवाइज रिजल्ट, तो रिवाइज रिजल्ट में क्या होगा कि जो सही में लैंग्वेज में फेल रहे होंगे तो वहाँ उनको नुकसान हो सकता है, क्योंकि वो दौड़ से बाहर जा सकते हैं और कुछ कैंडिडेट बाहर के वो अंदर आ सकते हैं।
हम्म। हम्म। नहीं, नवीन सर यही कह रहे हैं कि जो बच्चे अभी पढ़ा रहे हैं, जो अभ्यर्थी अभी टीचर बन चुके हैं, जो पढ़ा रहे हैं, अगर वो गलत होंगे, अगर वो लैंग्वेज में कम मार्क्स लाए होंगे तो वो बाहर हो जाएंगे।
ये गलत जो भी है वो खतरा हमेशा मंडराता ही रहता है, क्योंकि अभी भी देखेंगे बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे थे कि जिनका डॉक्यूमेंट्स गलत था, बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट थे गलत कॉम्बिनेशन के कारण घुस गए थे, लेकिन दोबारा से जब रीवेरिफिकेशन हुआ तो उसमें उनको बाहर किया गया।
जी।
लेकिन सवाल ये उठता है कि जो रीवेरी रीवेरिफिकेशन के बाद जो बाहर कैंडिडेट बाहर जो बाहर हुए, उनका जो सीट वैकेंट हुआ उस सीट का क्या? कहीं ना कहीं उसी अभ्यर्थी से टी आर ई टू के अगर हैं या टी आर ई थ्री के, टी आर ई वन के रहे हैं तो उसी अभ्यर्थी से वो पोस्ट भरा जाना चाहिए था। यहाँ कंप्लीट नुकसान अभ्यर्थी को ही हुआ है। यहाँ पर
चलिए टी आर ई वन की बात हो गई कि मल्टीपल वाला जो इश्यू है वो है, टी आर ई टू की भी बात हमने कर ली, सप्लीमेंट्री पे तो आप कहेंगे कुछ या आज चुप्पी साधेंगे?
नहीं, सप्लीमेंट्री रिजल्ट तो जैसे टीआरई थ्री के संदर्भ में आयोग पहले से बोल दिए कि हम नहीं देंगे।
हम्म। हम्म।
ये कहीं ना कहीं आयोग की ज्यादती है अभ्यर्थी पर, क्यों नहीं आप दीजिएगा?
हम्म। हम्म।
जब मल्टीपल फॉर्म भराया जा रहा है, कहीं ना कहीं एक ही जगह बच्चे ज्वाइन करेंगे, तो आप क्यों नहीं इसका सप्लीमेंट्री रिजल्ट देंगे?
हम्म। तो ये गलत कर रही है आयोग, गलत कर चलिए अब आते हैं टीआरई 3.0 पे, जिसका सबको इंतजार भी है, लेकिन एक तरह से अंदर से भावुक भी है कि इतना मेहनत की है लेकिन कुछ हुआ नहीं, पेपर लीक हुआ, सब चीज़ हुआ।
पूरी तरीके से यहाँ पर गलत है।
तो अब टीआरई 3.0 में कितने अभ्यर्थी बैठने वाले हैं और किस तरह से तैयारी करें, क्योंकि सबके मन में सब लोग, बहुत सारे शिक्षक हैं, कोई कहता है ये पढ़ लो, कोई कहता है वो पढ़ लो, तो बहुत कंफ्यूजन हो जाता है।
हमको लगता है कि अब अभ्यर्थी को बहुत समझाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि टी आर ई वन हो गया, टी आर ई टू हो गया, टी आर ई थ्री हो करके कैंसिल हो गया, इसलिए इतना अनुभव इन अभ्यर्थी को हो चुका है कि वो इस बात में फंसने वाले नहीं हैं।
हम्म।
आप लाख सजेशन देते रहिए, अब उनको पता है कि किस लेवल में क्वेश्चन पूछा जा रहा है और अपना लेवल हम किस तरीके से बना करके रखेंगे। इसलिए मेरा खाली यही कहना है कि तीस दिन का, बत्तीस दिन का, पैंतीस दिन का आपके पास समय बचा हुआ है और इसी में आपको अपना बेस्ट देना है।
जो हाँ।
अगर अगर थोड़ा सा अलग अलग व्याख्या किया जाए तो one two five six two eight nine tenth eleven twelfth, तो आपको भी मालूम है कि सबसे ज़्यादा थोड़ा सा कंफर्ट जोन में अलेवन ट्वेल्थ वाले छात्र हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा, इलेवन ट्वेल्व वाले कंफर्ट जोन में, कारण
दो से ढाई, हाँ, दो से दो से ढाई गुना ही कंपटीटर अभी भी है वहाँ पर। उसके बाद वन टू फाइव वाले कंफर्ट जोन में है, लगभग साढ़े पाँच गुना अभ्यर्थी हैं। उसके बाद सबसे ज़्यादा कंपटीशन का लेवल सिक्स टू एट में है, उसके बाद नाइन टेंथ में है।
कितने लोग सिक्स टू एट में बैठने की कंपटीशन लेवल है?
नहीं, ओवरऑल तो लगभग पाँच लाख पौने पाँच लाख के करीब बैठेंगे सतासी हज़ार प्लस पोस्ट के लिए।
हम्म।
लेकिन मेरा ये कहना है कि अगर जैसे वन टू फाइव की अगर हम बात करें तो वहाँ पर भी आपके सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंस को समझना होगा। अब ज्योग्राफी है, सोलह से बाईस सवाल आपसे पूछे जाएंगे, तो उसमें भी देखना है कि ज्योग्राफी का कौन सा पोर्शन आपसे ज़्यादा पूछा जाना है। हिस्ट्री है तो वहाँ पर कंप्लीट भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन आपका दिया हुआ है सिलेबस में, तो उस पोर्शन पे आपको ज़्यादा फोकस करना है। चौदह से सोलह सवाल वहाँ से रहेंगे। इसके अलावा रीजनिंग है, मैथ है,
पहले एक समय था जब अभ्यर्थी और आप लोग भी इंतजार करते थे कि बीपीएससी आयोग से कुछ ट्वीट आएगा, कुछ इन्फॉर्मेशन आएगा, जिसको लेकर सारे लोग सही रखते हैं कि हाँ अब ये होने वाला है। लेकिन अभी आपको नहीं लगता कि बहुत स्लो प्रोसेस है, कहीं से कुछ समझ में नहीं आता है अभ्यर्थियों को?
और समझने की ज़रूरत भी नहीं है कि वहाँ ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि वहाँ उस के परिस्थिति ये थी कि आप टी आर ई वन हो, टी आर ई टू हो, आप देखिए कितनी बार रिवाइज नोटिफिकेशन हुआ था, कितनी बार हुआ था, तो वो रिवाइज नोटिफिकेशन सबको एक एक बात सिखा दी सब अभ्यर्थी को।
अच्छा, समझने की जरूरत नहीं है। हम्म। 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 सबको एक बार तो अटेम्प्ट अटेम्प्ट को लेकर सब चीज स्पष्ट हो गया कि नहीं?
हाँ, इसलिए करके अब उसको लेके कंफ्यूजन नहीं है। हाँ, अटेम्प्ट को लेकर के अभी भी मामला फंसा हुआ है कि अभी भी आयोग की तरफ से ये क्लियर नहीं है, अभी भी तीन अटेम्प्ट पर ही बातें हो रही है।
तीन अटेम्प्ट से खुश हैं नवीन सर?
बिल्कुल खुश नहीं है। जब आप कंपटीशन ले करके बच्चों की बहाली कर रहे हैं तो अटेम्प्ट वाली बात तो होनी ही नहीं चाहिए।
योग्य है तो होगा, नहीं होगा तो बाहर रहेगा।
बिल्कुल, तो कम से कम पाँच अटेम्प्ट या हम तो कहते हैं कि अटेम्प्ट हटा ही देना चाहिए, क्योंकि इस संदर्भ में आप देखिए कि आप सात साल पर सात साल तक कोई वैकेंसी नहीं दिए और एक ही साल में आप चार बार वैकेंसी दिए, यानी कि बिहार के जो छात्र होंगे जिस हिसाब से आपने तीन अटेम्प्ट का एक सीमा रेखा बना रखा है, यानी कि एक ही साल में विद्यार्थी का पूरा करियर समाप्त, यहाँ पर तो वही बातें हो गई।
हम्म। अच्छा, इस पर क्या हाँ। हम्म। हम्म, एक दो तीन। हम्म, हम्म। हम्म। मन भी टूट जाएगा कि अब शिक्षक नहीं बन पाएँगे।
निश्चित रूप से जो बाउंड्री लाइन पर रह रहे हैं, यहाँ तो मार्क्स बराबर होने के बावजूद फाइनल नहीं उनका हो पा रहा है, स्थिति ये बनी हुई है। तो कितना दुख और कितना दर्द उन बच्चों को होगा कि वहां से जाकर के अगर लौटने की बातें होंगी थी।
तो बाहरी के लोग जी, तो उत्तर प्रदेश के लोग सुनते हैं कि हमेशा वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, थ्री में तो पेपर लीक हो गया था, तो बाहर के लोग ज्यादा बाजी मार देते हैं, शिक्षक बन जाते हैं बाहर के लोग, और यहाँ के लोग मुंह देखते हैं नीतीश कुमार का, तेजस्वी यादव।
नहीं ये नहीं ये तो योग्यता की बातें हैं। आप अदर स्टेट वाले को अलाउ किए हैं तो वो अभ्यर्थी यहाँ पर आ रहे हैं। अब बाकी तो कंपटीशन जो एक दायरा बनाया गया है कि आपका स्टेट लेवल का जो स्पेशल रिजर्वेशन दिया हुआ है कि महिलाओं का खास करके, तो वो सारा कुछ तो फॉलो हो ही रहा है, लेकिन फिर भी thirty to forty percent student other state के आ रहे हैं और जो डोमिसाइल वाली बातें लागू की गई है, अगर वो चीज़ नहीं होता तो निश्चित रूप से और अभ्यर्थी का उद्धार बिहार के बच्चों का हो सकता था।
हम्म। हम्म।
लेकिन चूंकि ये भी बाहर जाते हैं तो उस परिप्रेक्ष्य में अगर देखा जाए तो इस पर बहुत ज़्यादा टिप्पणी करना मेरे ख्याल से उचित नहीं होगा, क्योंकि ये सरकार का निर्णय है और जो भी निर्णय दी है तो अंततः आप फॉलो कर ही रहे हैं और आगे भी फॉलो करना है।
हम्म। जी। चलिए बस दो सवाल आखिरी रहेगा, एक की हमेशा आप कट ऑफ भी एकदम सही स्पष्ट बता देते हैं, एकदम जो बोलते हैं वही कट ऑफ आता है। इस बार बस यही पूछना है, शिक्षक अभ्यर्थी पूछते हैं लगातार कि जो लेवल रहेगा वो तो ऊपर रहेगा, नीचे तो रहेगा नहीं।
एक्चुअली में जब भी ये बात देखी गई है कि जब भी री एग्जाम की बातें होती है, क्वेश्चन का लेवल निश्चित रूप से थोड़ा बढ़ा हुआ दिखता है, बढ़ाया ही जाता है। तो इसलिए छात्रों को उसी हिसाब से अपने लेवल को अपग्रेड करके चलना है, उस लेवल से बना के चलना है। और जहाँ तक कट ऑफ का सवाल है, हालांकि कट ऑफ पर टिप्पणी करना उचित नहीं है, वो इस बात पर निर्भर करेगा कि नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने अपेयर हो रहे हैं, क्वेश्चन का लेवल किस तरीके से आयोग रख रही है।
जी।
क्वेश्चन का लेवल थोड़ा ट्विस्ट करेगी कट ऑफ डाउन होगा, क्वेश्चन का लेवल कम करेगी तो कट ऑफ ऊपर चला जाएगा। तो ये उस समय की परिस्थिति पर निर्भर करेगी। लेकिन ये बात तय है कि जिस हिसाब से टी आर ई वन का कट ऑफ रहा और टी आर ई टू में इतना बड़ा बदलाव कट ऑफ में देखने को मिला, अगर ईमानदारी पूर्वक एग्जाम हो तो कट ऑफ निश्चित रूप से डाउन ही जाएगा, बढ़ने की संभावनाएं बिल्कुल नहीं होगी।
हम्म। खेल तो इस बार नहीं होंगे।
अब खेल नहीं होगी इसकी गारंटी कौन देगा?
खेल खेल
ये तो गारंटी माननीय मुख्यमंत्री जी को देना चाहिए था इस बात की गारंटी।
क्योंकि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का जब सामने आता है तो सारे लोग खेल जाते हैं कि पास नहीं होके भी सब लोग एकदम अंदर घुस जाते
दावे हमेशा किए जाते हैं। आप बीपीएसएससी की बात ले लें, दरोगा के ले लें, बिहार पुलिस का ले लें,
जी। अभी भी लोग एनसीएल को लेकर तड़प रहे हैं।
नहीं एनसीएल का मामला नहीं हम बता रहे हैं कि दावे लगातार किए गए कि बिहार पुलिस का एग्जाम का कि इस बार गड़बड़ हुआ, अगली बार नहीं होगा, ये व्यवस्थाएं वो व्यवस्थाएं, यहाँ जैमर लगा रहे हैं, वहाँ वो कर रहे हैं, लेकिन दोबारा से वो परिस्थिति देखने को मिला।
फिर गड़बड़।
तो इसी तरीके से बिहार बीपीएससी टीआरई के मामले में भी सरकार को पूरी तरीके से सतर्क होकर के और इस बात की इस बात के लिए आश्वस्त करना होगा अभ्यर्थी को कि उस पिछली बार वाली परिस्थिति हम नहीं उत्पन्न होने देंगे। ये तो समय आने पर आपको पता
तो ऐसे वन टू थ्री हो गया तो फोर पॉइंट जीरो समय पर हो पाएगा कि नहीं? बस यही।
अभी तक जो परिस्थितियाँ दिख रही है तो बिहार में कुछ भी संभव है। जब तीन दिन के बाद स्टेट ले सकती है तो यहाँ कुछ भी संभव है।
कुछ भी हो सकता है। हाँ।
इसलिए 24 अगस्त जो संभावित तिथि तय की गई है टी आर फोर के लिए, अभी निश्चित रूप से वही मान करके चलना चाहिए। और हमको लगता है कि कम से कम एक वैकेंसी, चूँकि अक्टूबर 2025 में स्टेट में इलेक्शन होना है और जिस हिसाब से गवर्नमेंट लेकर चल रही है कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट हम नहीं देंगे, ये नहीं करेंगे, तो मुख्य मूल उद्देश्य होता है कि कहीं ना कहीं यहाँ से सीट बचा करके आगे की ओर बढ़ाना।
अच्छा आगे दे देना।
तो एक बार टी आर फाइव तक भी हमको लगता है कि अगर हाँ कि स्टेट में चूंकि स्टेट में चूंकि लाभ लेना है इसलिए करके, लेकिन हम तमाम छात्रों को ये कहना चाहते हैं कि आपका ये प्रयास होना चाहिए कि अगर टी आर थ्री आपको देना।
अच्छा टी आर फाइव पहले ही सोच ली नवीन सर कि टी आर फाइव भी होना है।